दो Dosto ki kahani। बहुत समय पहले की बात है, दो घनिष्ठ मित्र, राहुल और अरविंद, एक छोटे से गाँव में रहते थे। वे बचपन से ही एक दूसरे के बहुत करीबी थे और हमेशा साथ रहते थे। दोनों का स्वभाव बहुत ही नेक था और वे हर किसी की मदद करने के लिए तत्पर रहते थे। एक दिन गाँव में एक संत आए। संत ने गांववासियों को प्रवचन दिया और बताया कि अगर कोई व्यक्ति सच्ची मित्रता निभाता है तो उसे जीवन में कभी किसी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। राहुल और अरविंद ने ये सुना और उन्होंने सोचा कि वे अपनी मित्रता को और भी मजबूत करेंगे। एक बार गाँव के पास के जंगल में एक बड़ा बाघ आ गया। गाँव में भय का माहौल हो गया और सभी लोग अपने अपने घरों में छुप गए। राहुल और अरविंद ने निश्चय किया कि वे मिलकर इस समस्या का सामना करेंगे। वे जंगल में गए और देखा कि बाघ एक गहरे गड्ढे में गिर गया था और बाहर नहीं निकल पा रहा था। राहुल ने कहा, हमें इस बाघ को बचाना चाहिए। अरविंद ने सहमति जताई और दोनों ने मिलकर बाघ को बाहर निकालने का प्रयास किया। काफी मेहनत के बाद वे बाघ को गड्ढे से बाहर निकालने में सफल हुए। बाघ ने उनके प्रति कृतज्ञता प्रकट की और बिना किसी को नुकसान पहुंचाए जंगल में चला गया। इस घटना के बाद गाँव में राहुल और अरविंद की बहादुरी की चर्चा होने लगी। लोगों ने उनकी मित्रता की मिसाल दी और उन्हें सम्मानित किया। संत ने उन्हें आशीर्वाद दिया और कहा, सच्ची मित्रता वही होती है जो हर कठिनाई में साथ दे। तुम दोनों ने ये सिद्ध कर दिया है कि सच्ची मित्रता कितनी महत्वपूर्ण होती है। राहुल और अरविंद की मित्रता और भी गहरी हो गई और उन्होंने ये संकल्प लिया कि वे हमेशा एक दूसरे का साथ देंगे और हर मुश्किल का सामना मिलकर करेंगे। इस प्रकार राहुल और अरविंद की सच्ची मित्रता की कहानी पूरे गाँव में मशहूर हो गई और वे सभी के लिए प्रेरणा स्रोत बन गए।